स्वागत है आपका चैनल jobdetector पे। और आज हम लेके आए हैं डिप्लोमा के लेवल के कुछ क्वेश्चंस जो कि इलेक्ट्रिकल ब्रांच के हैं। तो आइए देखते हैं हमारा पहला question. हाँ, तो हमारा फर्स्ट question है, generally an electrolytic capacitor is made to provide. अब यहाँ पे पूछा जा रहा है कि इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर जो होता है वो क्या प्रोवाइड करता है हमें। तो ऑप्शन है जैसे कि आप देख सकते हैं फिक्स्ड कैपेसिटेंस है, वेरिएबल कैपेसिटेंस है, लो कैपेसिटेंस है, लार्ज वैल्यू ऑफ कैपेसिटेंस है। तो हमारा जो आंसर होगा इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर जो कि हमारा लार्ज वैल्यू ऑफ कैपेसिटेंस देता है। क्या देता है हमारा डी ऑप्शन, डी ऑप्शन होगा इसका, लार्ज वैल्यू ऑफ कैपेसिटेंस देता है। और इसमें कुछ प्रॉफिट भी है, इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर का कुछ प्रॉफिट भी है, जैसे कि लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल रहता है, लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल रहता है। और कुछ लॉस भी है, जैसे कि लीकेज करंट जो है ज़्यादा हो जाता है और हम लोग का उसका जो है यूजेज जो है लाइफ टाइम नहीं कर सकते हम लोग, उसके लिए लिमिटेड टाइम तक ही यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारा ऑप्शन हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा, पहला का डी आंसर हो जाएगा। अब हम लोग आते हैं दूसरे नंबर के। अब सेकेंड question देखते हैं, which of the following capacitors of identical rating will have the smallest dimension. यहाँ पे पूछा जा रहा है question में कि कौन सा कैपेसिटर है जिसका रेटिंग बराबर होगा पर उसका डायमेंशन जो है छोटा, मतलब कि साइज जो है छोटा से छोटा होगा। अब देखिए आप भी जानते हैं कि छोटा अगर डायमेंशन साइज छोटा रहेगा तो कहीं पे भी फिट हो सकता है, और कैपेसिटर का साइज बड़ा रहेगा तो मशीन का साइज भी बड़ा हो जाएगा। तो इसलिए कोशिश करते हैं हम लोग कि छोटा से छोटा कैपेसिटर का साइज हो। तो यह यही चीज़ यहाँ पूछा गया है, कौ-, कौन सा वैसा कैपेसिटर है जिसका रेटिंग बराबर होगा पर साइज जो है सबसे छोटा होगा। तो यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन हमारा सेरेमिक कैपेसिटर है, मीका कैपेसिटर है, एल्युमिनियम फॉइल कैपेसिटर है, पेपर कैपेसिटर है। तो ये हमारा हो जाएगा option A C, option A ceramic capacitor, इसका आंसर हो जाएगा हमारा सेरेमिक कैपेसिटर। अब हम लोग नेक्स्ट question की ओर आते हैं। नेक्स्ट question है हमारा, internal heating of a capacitor is usually attributed to. अब इंटरनल हीटिंग जो कैपेसिटर में होता है उसके कारण क्या होता है? इसके कारण पहला तो ऑप्शन दिया हुआ है dielectric charge, plate vibration, electron movement, leakage resistance. हाँ, तो जो इंटरनल हम लोग का जो हीटिंग होता है कैपेसिटर में उसके कारण जो है हमारा लीकेज रेजिस्टेंस होता है, जो कि डी, जैसे कि आप जानते ही है formula H equal to I square R T होता है, आई स्क्वायर आर टी होता है। तो हीट जो है रेजिस्टेंस पे डिपेंड करता है, तो लीकेज रेजिस्टेंस जो है हीट बढ़ता है तो उसके कारण लीकेज रेजिस्टेंस भी बढ़ते जाता है। तो ये होगा हमारा थर्ड question का आंसर। अब हम आते हैं नेक्स्ट question की ओर। अब हमारा नेक्स्ट question है during discharge of battery.
तो बैटरी डिस्चार्ज होने के समय क्या होता है? वोल्टेज डिक्रीज़ होता है या फिर वोल्टेज इंक्रीज़ होता है या फिर वोल्टेज में कोई बदलाव नहीं आता या फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पे हम जानते हैं कि जब भी बैटरी डिस्चार्ज होता है वैसे वैसे हमारा वोल्टेज का वोल्टेज सेल का वोल्ट सेल का वोल्टेज भी हमारा घटते जाता है। ये जो है यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा ये। हाँ, और एक चीज़ है कि जो डिक्रीज़ होने का जो रेट रहता है वो डिपेंड करता है कि हम किस चीज़ पे सप्लाई दे रहे हैं, किस चीज़ को पावर दे रहे हैं और बैटरी का कैसा बनावट है, किस केमिकल से बना हुआ है, ये सब चीज़ पे भी डिपेंड करता है रेट ऑफ जो घटने का जो डिस्चार्ज, जो रेट ऑफ डिस्चार्ज है वो ये सब चीज़ पे भी डिपेंड करता है। अब नेक्स्ट question की ओर हम आते हैं। Which efficiency of battery is more, कौन सा एफिशिएंसी बैटरी का जो है ज़्यादा अच्छा या ज़्यादा होता है? तो देखिए ऑप्शन देखिए, watt hour efficiency, ampere hour efficiency, overall efficiency, none of this. तो यहाँ पे हमारा आंसर जो इसका हो जाएगा हमारा ampere hour efficiency, option B, ampere hour efficiency. आप घर में भी खुद देखिएगा कि घर में भी एम्पियर आवर एफिशिएंसी ही यूज़ किया जाता है। कोई भी बैटरी आप घर में इन्वर्टर होगा आप यूज़ करेंगे तो ए एच के फॉर्म में रहता है, एम्पियर आवर के फॉर्म में रहता है। तो ये कॉमन सी बात है, ये घर का बेसिक चीज़ में भी आप ध्यान दे के पता कर सकते हैं कि हम एम्पियर आवर एफिशिएंसी पे ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं और वो उसका एफिशिएंसी ज़्यादा है, मोर देन मतलब कि अदर एफिशिएंसी होता है। अब नेक्स्ट question की ओर आते हैं। For making capacitors it is better to select a dielectric. अब देखिए डाइलेक्ट्रिक कैसा रहना चाहिए कैपेसिटर बनाने के लिए। डाइलेक्ट्रिक जो है हमारा ऑप्शन दिया हुआ high permittivity, low permittivity, permittivity same as that of air, none of the. तो देखिए परमिटिविटी जो है हमारा हाई होना चाहिए। परमिटिविटी अगर हाई होगा तो चार्ज जो है करंट आराम से फ्लो हो सकेगा, ये चीज़ फ़ायदा होगा हमारा। इसलिए हम लोग कोशिश करते हैं कि परमिटिविटी जो है हाई रहे, उससे ये फ़ायदा भी होता है कि हमारा कैपेसिटेंस भी बहुत ज़्यादा हमें मिलने लगता है और कैपेसिटर का साइज़ भी छोटा हो जाता है। अगर परमिटिविटी कम रहेगा तो कैपेसिटर का साइज़ हम लोग को बड़ा करना पड़ेगा और कैपेसिटेंस भी कम देगा। तो हम लोग जो है कुछ इकोनॉमिकल फ़ायदा के लिए हम लोग जो है परमिटिविटी हाई रखने का कोशिश करते हैं। तो हमारा ऑप्शन क्या है होगा यहाँ सही, ऑप्शन ए। अब नेक्स्ट question की ओर आते हैं हम लोग। The material having low retentivity are suitable for making. अब रिटेंटिविटी यहाँ क्या होता है? रिटेंटिविटी होता है कि चुंबकीय गुण को अटेन करके मतलब कि अपने में पकड़ के रखने का शक्ति, वो होता है रिटेंटिविटी। तो जब चुंबकीय गुण को ज़्यादा देर तक कोई नहीं पकड़ पाएगा, अगर जब तक एक्सटर्नल फोर्स हट जाएगा तो पकड़ के नहीं रख पाएगा ज़्यादा देर चुंबकीय गुण को, तो उस तरह का सामान क्या होता है, टेम्प्रोरी मैग्नेट। क्योंकि परमानेंट मैग्नेट तो आप जानते ही, परमानेंट मैग्नेट में जो चुंबकीय गुण अगर इलेक्ट्रिक करंट हम हटा भी दे रहा हटा भी दे रहा है तो हमारा उसमें कुछ कुछ चुंबकीय गुण दिखते रहता है। पर टेम्पररी मैग्नेट में वैसा कुछ नहीं है, जैसे ही हम इलेक्ट्रिक करंट हटाएंगे हमारा जो है वो मैग्नेटि मैग्नेटिज्म शो करना बंद कर जाएगा। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। अब नेक्स्ट question की ओर आते हैं। Which of the following determines total power in series circuit. अब पावर जो है सीरीज सर्किट में हम लोग कैसे निकालते हैं? सीरीज सर्किट में अगर पावर निकाल लेंगे तो P T equal to P one plus P two होता है, मतलब कि सब कोई को सीरियली जोड़ना। तो अब देखिए पावर पी वन जो है रजिस्टर से, रजिस्टर में जो पावर कंज्यूम होगा वही होगा। अब ऑप्शन हमारा source voltage time the current, ये तो नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन है total voltage applied to the circuit, ये भी नहीं होगा। Current flowing through a switch, ये भी नहीं होगा। Average of wattage consumed by each resistor, हमारा ऑप्शन जो है ये ऑप्शन डी ये सही होगा, क्योंकि आप भी जानते हैं कि क्या होता है sum of power dissipated by individual resistors. Power जो होता है हमारा सीरीज सर्किट में वो होता है सम होता है हर रजिस्टर में जो कि पावर डिसिपेट करता है। तो यहाँ हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अब नेक्स्ट question की ओर आते हैं। What should be observed when connected a volt meter into a DC circuit. जब डीसी सर्किट वोल्ट मीटर को डीसी सर्किट में कनेक्ट करते हैं तो हमें क्या देखना चाहिए? तो यहाँ पे सबसे मेन चीज़ हमें देखना चाहिए पोलैरिटी। यह हमारा ऑप्शन सी जो कि सही है, पोलैरिटी देखना चाहिए। हाँ, पोलैरिटी क्यों देखना चाहिए? क्योंकि पोलैरिटी अगर हम चेंज कर देंगे, अगर वोल्ट मीटर और डीसी सर्किट का पोलैरिटी चेंज कर देंगे तो उसके कारण हमारा मोटर जो है रिवर्स साइड भी घूम सकता है। इसलिए हमारा कोशिश रहता है कि पोलैरिटी जो है सही से चेक करके लगाया जाए, नहीं तो बाद में हमें दिक्कत हो सकती है। अब नेक्स्ट question की ओर आते हैं। A potential divider, a potential divider is normally connected to. Potential divide करने वाला वो कहाँ कनेक्ट रहता है? वो ज़्यादातर अब देखिए option outside the generator circuit toward the load circuit, within the generator circuit, at a distance of V के V by hundred metres from the generator where V is the voltage to be measured in kilovolt, none of the. तो देखिए पोटेंशियल डिवाइडर जो है हमारा हमेशा जनरेटर के बाहर कनेक्ट रहता है, जनरेटर सर्किट जो रहता है उसके बाहर कनेक्ट रहता है और लोड सर्किट के सामने से कनेक्ट रहता है। तो ये हमेशा याद रखिएगा कि हमारा पोटेंशियल डिवाइडर जो है कहाँ कनेक्ट रहता है, जनरेटर सर्किट के बाहर और लोड सर्किट के सामने। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ए सही। अब नेक्स्ट question की ओर आते हैं। In pure inductive circuit, pure inductive circuit में ऑप्शन देखिए अब, the current lead applied voltage by 90 degree. तो यहाँ पे करंट लीड कर रहा है, तो करंट किसमें लीड करता है? कैपेसिटर में। याद रखिएगा कैपेसिटर में करंट लीड करता है। और दूसरा ऑप्शन है the current in phase with applied voltage, जब सेम फेज रहे तो वो रजिस्टर में रहता है, रजिस्टर में जो है सेम फेज रहता है। और तीसरा ऑप्शन है current lag applied voltage by 90 degree. हाँ, तो इंडक्शन प्योर इंडक्टिव में हमारा जो है option C the current lag करता है वोल्टेज को बाय 90 डिग्री से। तो हमारा ये दस नेक्स्ट को ये दस नंबर हो गया। अब नेक्स्ट question की ओर आता है। अब के यहाँ पे देखा जाता है के सी एल, केसीएल जो है कहाँ अप्लीकेबल है? पहला है close loop in network, electronic circuit, junction in network, electric circuit. तो हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जंक्शन पे। हमेशा केसीएल निकालने का आप फॉर्मूला भी जानते ही होंगे कि KCL equal to B B minus N plus one, तो आप ये कर सकते हैं। तो जंक्शन पे हमेशा जंक्शन जरूरी रहता है, जंक्शन को ध्यान रखना। अब नेक्स्ट question की ओर आते हैं। नेक्स्ट question है flow of electron in circuit. जब सर्किट में इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है तो जाहिर सी बात है इलेक्ट्रिक करंट आता है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन क्या है, magnetic charge, EMF, electric current. देखिए हमारा इलेक्ट्रिक करंट ऑप्शन आ गया है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा सही आंसर। अब नेक्स्ट question की ओर आते हैं वो लोग। The material used for magnetic circuit where high value of flux density required. Magnetic, वैसा मैग्नेटिक सर्किट जहाँ पे high value of flux density का ज़रूरत होता है, तो उस समय कौन सा मटेरियल हम लोग यूज़ करते हैं? उस समय हम लोग यूज़ करते हैं फेरो कोबाल्ट मटेरियल। जहाँ भी हाई फ्लक्स डेंसिटी का ज़रूरत होगा हम लोग को मैग्नेटिक सर्किट पे, तो हम लोग कौन सा, कौन सा सामान यूज़ करेंगे, कौन सा मटेरियल यूज़ करेंगे? फेरो कोबाल्ट। याद रखिएगा इसको, फेरो कोबाल्ट। अब नेक्स्ट question की ओर आते हैं हम लोग। तो unit of magnetic flux, magnetic flux तो आप जानते ही, ऑप्शन है वेबर, एम्पियर टर्न। वेबर ही होगा ये तो आप जान रहे हैं। एम्पियर टर्न क्या है? एम्पियर टर्न जो हमारा एन आई जो हो जाएगा हमारा एम एम एफ का, फिर वेबर पर मीटर स्क्वायर ये जो हो जाएगा मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी का, और कूलम जो हो जाएगा चार्ज। तो यहाँ हमारा ऑप्शन ए सही होगा, वेबर का। वेबर के लिए जो है हम लोग ये करते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स का ये। अब नेक्स्ट question की ओर आते हैं हम लोग, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। अब फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल का यूज़ करके हम क्या फाइंड करते हैं? मोटर के लिए फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल होता है, और हमारा जो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल होता है वो होता है जनरेटर के लिए। अब मोटर और जनरेटर में क्या है, मोटर में हम देखते हैं फोर्स को और जनरेटर में हम देखते हैं इंड्यूस करंट को, क्योंकि हम मोटर से तो हमें मैकेनिकल पावर निकालना है तो फोर्स ज़रूरी है उसमें हमको निकालना, और जनरेटर में तो हमको बिजली चाहिए होगा, करंट निकालना है, मैकेनिकल देते हैं तो हमें इलेक्ट्रिकल मिलता है, तो उसमें करंट को देखना है। तो वही चीज़ पूछा गया है यहाँ पे, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से क्या पता चलता है। तो ऑप्शन दिया गया polarity of magnetic pole, direction of flux in a solenoid, direction of magnetic field due to current carrying conductor in magnetic field, direction of force on a current carrying conductor in magnetic field. तो हमारा इससे क्या पता चलता है, मैग्नेटिक फील्ड तो दोनों में पता चलता है, पर हमारा मेन जो लेफ्ट हैंड रूल जो है वो डी नंबर फोर्स के लिए रहता है, फोर्स जो करंट कैरिंग कंडक्टर। तो चलिए आज का यही सभा यहीं तक रहेगा, अब नेक्स्ट वीडियो पे हम आपसे मिलते हैं।